Class 11th फिजिक्स चैप्टर 9 के अंतर्गत आज हम तीसरा भाग देखेंगे, ठोसों के यांत्रिक गुण चैप्टर का तीसरा भाग, जिसमें हम चर्चा करेंगे विकृति और विकृति के प्रकारों पर। पहले के दोनों भाग चैनल पर उपलब्ध हैं। आगे के भागों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी बजाएं और जुड़े रहें। विकृति या strain क्या होता है? तो हम विकृति को जैसे समझते हैं, नाम से कुछ पता चल रहा है कि कुछ विकृत होगा, मतलब जब भी आप ठोस पर बाह्य बल लगाएंगे तो उसकी विमाएं बदलती है। विमाओं का मतलब क्या है? उसका आकार बदल सकता है, आकृति बदल सकती है, आयतन बदल सकता है। तो उसकी विमाएं तीन तरीके से परिवर्तित हो जाती है। तो जो विकृति है वो यही होती है कि किसी वस्तु की जो विमा है, लंबाई, आकार, आयतन, उसमें जो परिवर्तन होता है और उसकी प्रारंभिक विमा के अनुपात को विकृति कहते हैं। मतलब उसकी प्रारंभिक विमा के विमा जो होती है उसके सापेक्ष कितना चेंज आया उसको निकालने के लिए जो उसकी चेंज होता है उस चेंज में उसकी प्रारंभिक विमा के अनुपात, प्रारंभिक विमा का भाग लगा देते हैं। तो इस अनुपात को हम विकृति कहते हैं। मतलब विकृति जो है वो वस्तु की विमा में परिवर्तन और प्रारंभिक विमा का अनुपात होती है। और विमा से क्या आशय है? लंबाई, आकार, आयतन, ठीक है। मतलब तो इसका यहाँ से स्पष्ट हो जाएगा कि एक लंबाई वाली जो है विकृति अलग होगी, एक आकार वाली, आयतन वाली, इस तरीके से हम विकृति को अलग-अलग तरीके से परिभाषित करेंगे। तो चलिए अब यहाँ से जो दिखाई दे रहा है वो ये है कि विमा में परिवर्तन बटे प्रारंभिक विमा तो कोई मात्रक नहीं होगा, है ना। जैसे लंबाई बटे लंबाई हो गया तो अब तो कोई मात्रक हो ही नहीं सकता, है ना, मीटर बटे मीटर हो जाएगा। या विमी सूत्र देखें तो ये अब ये इसका ना तो कोई विमा है ना कोई आ, विमाहीन राशि हो गई, क्योंकि विमी सूत्र भी नहीं है। अब जैसे मान लीजिए लंबाई में परिवर्तन को एल लिख दें, प्रारंभिक लंबाई की विमा भी एल हो गई तो एल अपान एल, है ना, तो ये विमाहीन राशि हो जाएगी। अब प्रकारों पर जब हम चर्चा करेंगे तो विकृति के प्रकारों को एक एक करके ले लेते हैं हम। तो पहला जो हमारा प्रकार है उसको देखते हैं, अनुदैर्ध्य विकृति, longitudinal strain. अनुदैर्ध्य विकृति में क्या होता है, वो लंबाई वाली जो विकृति हमारी होगी उसको हम अनुदैर्ध्य विकृति कहेंगे। जैसे हमारे पास में सपोज ये क्या है, एक बेलन है और इस चित्र के अनुसार उसके अनुप्रस्थ परिच्छेद, जो ये वाला उसका अनुप्रस्थ परिच्छेद, इस अनुप्रस्थ परिच्छेद की लंबवत दिशा में दो बल हमने उस पर लगाए, दो समान बल लगाकर उसको तानित किया। ये हमने प्रतिबल में भी समझा था, इसी चित्र से यही बात कही थी हमने एक ही तरीके से, ताकि आपको सुविधा रहे पढ़ने और समझने में। या फिर इन्हीं बलों से इसको हम संपीड़ित कर दें अंदर की ओर, तो दोनों स्थितियों में क्या होगा, बेलन की लंबाई में परिवर्तन होगा। तो यहां हमने क्या किया कि बेलन को समान बल लगाकर तानित किया, ठीक है, ओके। तो यहां उसकी लंबाई बढ़कर एल प्लस डेल्टा एल हो गई। तो इस स्थिति में जो बेलन में उत्पन्न विकृति होगी उसको हम कहेंगे अनुदैर्ध्य विकृति। और अनुदैर्ध्य विकृति को कैसे परिभाषित करेंगे कि वस्तु की लंबाई में परिवर्तन और प्रारंभिक लंबाई का अनुपात। अब लंबाई में परिवर्तन निकालिए तो L plus delta L minus L हो जाएगा, मतलब कुल मिला के लंबाई में परिवर्तन कितना हुआ, डेल्टा एल, और प्रारंभिक लंबाई कितनी है, एल। तो ये आपका जो लंबाई में परिवर्तन होगा ये हो जाएगा L plus delta L minus L. देखिए ये बात की लंबाई में से पहले की लंबाई घटा दी, ये लंबाई में परिवर्तन हुआ, और प्रारंभिक लंबाई एल हो गई, तो ये हो जाएगा एल से L cancel, del L upon L, ये लंबाई में परिवर्तन और प्रारंभिक लंबाई का अनुपात हुआ, इसे हम कहते हैं अनुदैर्ध्य विकृति। चलिए अगली विकृति पर चर्चा कर लें। अगली विकृति हमारी अपरुपण विकृति या shearing strain. अपरुपण विकृति में आपको यहां दिखाई दे रहा होगा इस चित्र में देखिए कि दो बराबर और जो विरोधी विरूपक बल है वो इस तरीके से लगाए गए। देखिए आप बेलन के जो अनुप्रस्थ परिच्छेद के समांतर लगा दिए हैं इस तरीके से, ये यहां, ठीक है। तो फिर बेलन के सम्मुख फलकों के बीच क्या होगा, सापेक्षिक विस्थापन होगा। देखिए एक फलक और ये दूसरा फलक, तो फलकों के बीच क्या हुआ, सापेक्षिक विस्थापन हो गया। देखिए ये ऐसे शिफ्ट हो गया है। तो इस प्रकार की जो उत्पन्न विकृति है उसको अपरुपण विकृति कहते हैं, ठीक है ना। तो अब ऐसे में क्या होगा, देखिए ये यही वाली विकृति के बारे में अगर हम बात करें तो हम यदि पुस्तक को हाथ से दबाकर क्षैतिज दिशा में धकेलें तो भी ऐसी विकृति होती है। तो अब इस अपरुपण विकृति में क्या होगा देखिए, तो अपरुपण विकृति में यह होगा कि बेलन के सम्मुख फलकों के बीच जो सापेक्ष विस्थापन होगा कि कितना विस्थापन हुआ है इन सम्मुख फलकों के बीच में, तो यहाँ सापेक्ष विस्थापन कितना है, डेल्टा एक्स, और बेलन की लंबाई का अनुपात, बेलन की लंबाई का अनुपात, बेलन की लंबाई मतलब दोनों जो फलकों फलके हैं उनके बीच की दूरी, तो वो बेलन की यहाँ क्या बन गई है, लंबाई बन गई। तो ऐसे में ये हो जाएगा डेल एक्स अपान एल, ये डेल एक्स अपान एल हो गया, ये अपरुपण विकृति है। अब देखिए डेल एक्स अपान एल को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं आसानी से टेन थीटा, है ना, हम जानते हैं। अब एक्चुअली टेन थीटा हम क्यों लिख पाए इसको, क्योंकि हमें यहाँ दिखाई दे रहा है कि जो ऊर्ध्वाधर से बेलन का जो कोणीय विस्थापन है वो कितना है, थीटा है, तो ये आपका बन जाएगा टेन थीटा, ठीक है। अब यहाँ ये सवाल उठता है कि आपने टेन थीटा को थीटा क्यों लिखा, तो एक्चुअल क्या होता है कि जब थीटा का मान बहुत कम होता है तो टेन थीटा लगभग थीटा के बराबर होता है। जैसे मान लीजिए थीटा 10 डिग्री हुई, 10 डिग्री हुआ, तो फिर थीटा और टेन थीटा के बीच में जो वैल्यू होगी उसका जो उसके मान में केवल एक परसेंट का ही डिफरेंस होगा, तो फिर ऐसे में हम उसको बराबर बराबर लगभग लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा अपरुपण विकृति हो गया, आ, दोनों फलकों के बीच का सापेक्ष विस्थापन और दोनों फलकों के बीच की दूरी। यहाँ हमने बेलन लिया है तो बेलन के सम्मुख फलकों के बीच सापेक्ष विस्थापन और बेलन की लंबाई, क्योंकि दोनों फलकों के बीच की दूरी बेलन की लंबाई के बराबर है। चलिए अब तीसरी विकृति पर हम चर्चा करेंगे, वो है आयतन विकृति। आयतन विकृति में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आपने, हमने जो पहला एग्जाम्पल पहले भी इसको लिया था कि अगर मान लीजिए आप किसी ठोस गोले को अगर द्रव में डुबोते हैं तो द्रव उस पर क्या करता है, तो उस पर द्रव द्वारा बल जो है वो उसके पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर क्या होता है, लंबवत दिशा में कार्य करता है। तो गोले की ज्यामिति में तो कोई चेंज नहीं होता, लेकिन उसके बिना ही उसके आयतन में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। तो अप्रोप्रिएट द्रव में अगर आप डुबाते हैं तो उसके आयतन में क्या हो रही है, कमी हो रही है, ज्यामिति आकृति वही रहेगी। तो इस स्थिति में क्या हुआ आयतन विकृति क्या होगी? आयतन में परिवर्तन और प्रारंभिक आयतन के अनुपात के बराबर होगी। अब आयतन में परिवर्तन कितना हुआ? देखिए आयतन में परिवर्तन हुआ डेल्टा वी, प्रारंभिक आयतन कितना था? वी। तो आप यहाँ ऐसा लिख भी सकते हैं कि आयतन में परिवर्तन डेल्टा वी है और प्रारंभिक आयतन वी है, या चित्र में बहुत स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है तो यहाँ लिख सकते हैं आप चित्र के चित्र से। तो ये आपका हो जाएगा डेल्टा वी अपान वी. और यहाँ हमने जो बात समझी वो ये है कि ये जो विकृति है ये जलीय दाब के कारण उत्पन्न हुई है। तो ये जो यहाँ इस समय जो प्रतिबल होता है उसको हम जलीय प्रतिबल भी कहते हैं। तो ये इस तरीके से हम आयतन विकृति को परिभाषित कर सकते हैं। धन्यवाद।